नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग now में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। आम आदमी पार्टी की तरफ से आज ठीक 12 बजे Sanjay Singh ने press conference किया है और press conference कर ED पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। उनका कहना है कि ED पर दबाव बनाया जा रहा है, ED जानबूझ के लोगों को परेशान कर रही है। मारपीट को लेकर भी उन्होंने ED पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। सबसे पहले आपको वो ट्वीट दिखाते हैं। Sanjay Singh ने आज सुबह सुबह एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि 12 बजे बड़ा खुलासा करेंगे, ध्यान से सुनिए, देखिए और सबको बताइए। उसके बाद Sanjay Singh ने एक लंबा चौड़ा press conference किया और press conference करके कहा कि चंदन रेड्डी को इतना मारा गया कि उसके कान के पर्दे फट गए। समीर महेंद्रू के भी परिवार वालों को धमकाया जा रहा है, arun pillai के भी परिवार वालों को धमकाया जा रहा है। तो शराब घोटाले के जो एक एक आरोपी है उनको लेकर उन्होंने बड़ा खुलासा किया है। क-, उनका कहना है कि ED जबरदस्ती उनसे कबुलवा रही है, उनको मार रही है, पीट रही है। इसी के साथ उनके परिवार वालों को भी टॉर्चर किया जाता है। तो press conference से जुड़ी बड़ी खबर के साथ मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Sanjay Singh का अचानक से press conference करना क्या मैसेज दे रहा है?
देखिए, ये अचानक नहीं है और पत्रकारों को press conference की जो सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है उसको पकड़ने की जरूरत होती है। मीडिया वाले तो बताएंगे नहीं, पैसा खा करके पूरी तरीके से ये लोग जो है kejriwal की वंदना में जुटे हुए रहते हैं। लेकिन क्या कहा Sanjay Singh ने? Sanjay Singh ने कहा, जो मेन हेडलाइन है कि ED sisodia के साथ मारपीट करके उससे जबरन कोई बयान उगलवा सकती है। अब ये ज्ञान, ये दिव्य चक्षु, इस kejriwal, ये झूठा गैंग जो है अफवाहबाजी करने में सबसे आगे, इनको कैसे मालूम चला? तो रिवर्स लॉजिक अगर लगाते हैं तो क्या पाते हैं हम कि क्या sisodia मुंह खोलने वाला है और इसलिए उसकी तैयारी हो रही। मैं इसके डिटेलिंग पे आऊंगा बाद में कि क्या अंदर खाने चल रहा है और क्या धमकी manish sisodia ने kejriwal और उसके गैंग को दी है, इस पे मैं बाद में आऊंगा। लेकिन ये क्या कह रहा है, ये सांसद महोदय तो बन गया, लेकिन press conference वो करता है किसी अनपढ़ गंवार की तरह, जिसे न कानून के बारे में मालूम है, न देश का सिस्टम कैसे चलता है, न उसके बारे में मालूम है। ये मदारियों का गैंग है, डमरू बजाता है, बंदर नचाता है। kejriwal को यह लगता है कि देश की जनता बंदर है और ये डुगडुगी लगाएगा, press conference में आकर के कुछ भी बकवास कर जाएगा और मीडिया वाले उसकी चमचागिरी में कोई सवाल नहीं उठाएंगे। भाई तुम क्या कह रहे हो? सबसे पहले तो ED के उप-, ED के अधिकारियों को इसके खिलाफ एक केस दर्ज करना चाहिए आप आरोप लगा रहे हो कि विटनेस के साथ ह्यूमन राइट्स की अवहेलना हो रही है, कि उसकी पिटाई हो रही है। किस जमाने में ये लोग रहते हैं? और ये कह रहा है कि ये बात की जबरदस्ती जबरन उनसे कबूलवाया जा रहा है, स्टेटमेंट लिया जा रहा है। ये जज साहब के सामने पिल्लई ने कबूला है तो इसने कबूला है। अच्छा, जज सामने के, जज साहब के सामने आप जब सारी बातें कर ही दिए हो तो फिर press conference करने की क्या जरूरत है? प्रेस में तो यह भी बताना चाहिए कि जज साहब ने इसको सुन के क्या कहा। अगर ह्यूमन राइट्स की अवहेलना हो रही है, किसी विटनेस की पिटाई हो रही है, उससे जबरदस्ती बयान दर्ज किए जा रहे हैं और जज साहब और कोर्ट चुप रहेंगे? ये ऑलरेडी जब आपने दर्ज कर दिया, कोर्ट से तो राहत मिलेगी। अगर ये लगेगा जज साहब को कि तुम हमेशा की भांति झूठ नहीं बोल रहे हो। ED की जो तमाम जो पूछताछ होती है मैंडेटरी है कि वो रिकॉर्डिंग में हो। दूसरी चीज, आप ED के सामने जो कुछ भी बयान देते हैं उस बयान को बाकायदा लिखा जाता है। अगर पढ़ा लिखा हो आरोपी तो उसे स्वयं लिखना होता है, और अगर नहीं तो वो बाकायदा पढ़वाया जाता है। पढ़वाने के बाद उसको लिखवा करके उससे दस्तखत कराया जाता है। भाई आपने आरोप लगा दिया कि किसी पत्नी की पिटाई हो रही है, उसको धमकी दी जा रही है, यह कहा जा रहा है कि तुम्हारी बेटी कॉलेज नहीं जा पाएगी, ये गुंडागर्दी चल रहा है। अगर ये बात हुई है तो आपने पुलिस कंप्लेंट क्यों नहीं किया? आपने क्या समझ लिया है? ये नटवर लाल इस तरह की गंदी ओछी राजनीति इसलिए कर रहा है क्योंकि इसको कहीं से कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा।
सवाल यही कि press conference करके जिस तरह से वो आरोप लगा रहे हैं, वो कह रहे हैं मेरे पास सबूत है, तो वो कोर्ट क्यों नहीं जा रहे?
भाई सबूत वबूत कुछ नहीं है इसके पास किसी चीज का आज तक। ये लोग ऐसे हैं कि जिस किसी के खिलाफ इन लोगों ने आरोप लगाया, बंद कमरे में जाकर के पैर में गिर के इन लोगों ने माफी मांगी है। जितने भी भ्रष्टाचार के इसने आरोप लगाए, ये बेसिकली उसको बोलना मैं नहीं चाहता हूं, ये एक्सपर्ट है एक चीज में, थूक फेंक के चाटने में ये मास्टर है केजरीवाल। इसमें आपने ये सारे आरोप लगा दिए, भाई क्यों आरोप लगा रहे हो? सबूत है तो दो, सबूत है तो आप कोर्ट में जाए, आप पुलिस में जाए, भाई क्यों नहीं होगी कार्रवाई?
तो दिक्कत क्या हो रही है? दिक्कत ये हो रही है कि कोई समर्थन नहीं दे रहा। आपने प्रधानमंत्री मोदी के डिग्री के ऊपर सवाल उठाया, आपके साथ कोई नहीं आया, सब गालियां दे रहे हैं आपको, सारे लोग अलग हो गए। उधर मीटिंग चल रही है नीतीश कुमार की, राहुल गांधी की, वहां अलग विपक्षी एकता की बात हो रही है। तुम एक जैसे कहते हैं कि भाई एक लंगड़ा घोड़ा रेस से बाहर, आपको जो है सब लोग साइडलाइन कर दिया है, तो आप इस तरह से चीख चिल्ला रहे हो।
लेकिन कल तक तो जश्न मना रहे थे, आज सुबह से रोना क्यों रो रहे हैं?
हाँ, आपने बिल्कुल सही टाइम पे ये सवाल उठाया। जश्न मनाया जा रहा था, लेकिन जेल के अंदर ये सत्येंद्र जैन और सिसोदिया किलस रहा था कि हमने तो जिसके लिए किया वो तो प्रधानमंत्री बनने के लिए हमें भुला दिया, और हम लोग इसके चक्कर में, इसके काम को करने के चक्कर में हम लोग फंस गए। बात बहुत ही सिंपल है, और इसलिए ऐसा लग रहा है कि जो डर और खौफ कि सिसोदिया लंबे समय तक हम जेल में फंस जाएंगे बिना कुछ किए हुए, हम क्या कर रहे थे? हम तो सिर्फ और सिर्फ केजरीवाल के आदेशों का पालन कर रहे थे। और ये जो बयान, ये जो आज जो press conference हुआ है, उसके पीछे का लॉजिक तो यही लग रहा है कि केजरीवाल और उसके गैंग को ये डर अब सता रहा है कि सिसोदिया कहीं मुंह न खोल दे,
और आज जमानत याचिका पर सिसोदिया की सुनवाई भी होनी है।
कोई जमानत नहीं मिलने वाली इनको। भाई अभी तो आपको, अभी सीबीआई के केस में आपको जमानत मिली नहीं मिली, क्यों नहीं मिले भाई? क्योंकि जज साहब को लग रहा है कि तुम लोगों ने लूट मचाई है। अब दिक्कत क्या है कि ये खौफ, ये डर केजरीवाल को सता रहा है कि जैन और सिसोदिया कहीं रिवोल्ट ना कर दे। अपने सूत्रों से वो बता रहे हैं कि भाई हमारे परिवार को तुमने निकाल निकलवा दिया, घर छीन लिया, सब कुछ कर लिया, मेरे मंत्रालय को खत्म कर दिया, मुझे मंत्री रहने नहीं दिया, और ये सारी कुछ चीजें जो है वो अपने आप चल रही हैं और हमें कोई पूछ नहीं रहा, तो हम ज्यादा दिन तक चुप नहीं रहेंगे, हमें बाहर निकलवाओ या फिर हम मुंह खोलेंगे। तो क्या तरीका होगा? ये नटवर लाल है, तो आपने क्या किया? ये तमाम लोगों के जो जो आरोपी हैं उसके नाम पे आपने कह दिया कि इनसे जबरदस्ती जबरन इनसे उगलवाया जा रहा है। क्या उगलवाया जा रहा है? उगलवाया तो ये भी जा रहा है क्योंकि ED की आंच की जांच की जो आंच है वो केजरीवाल के दरवाजे तक पहुंच गई है। इन्हीं लोगों के बयान के आधार पे ये जो विभव केजरीवाल का जो निजी सहायक है उसको भी जांच एजेंसियों ने बुलाया, फोन इसने भी बदले, फोन इसने भी डिस्ट्रॉय किए। तो ये सारी चीजें जो एक के बाद एक शराब घोटाले में होती चली जा रही हैं, दे हैव गॉट स्पूक्ड, ताकि ये कह सके कि ये जो बयान हो, क्योंकि फैसला आने में भी तीन चार साल लगेंगे। दो ये इतना शातिर है ये केजरीवाल कि 24 तक किसी तरह से किसी को सजा ना मिले, किसी चीज का कुछ ना हो, इस चीजों को वो आगे लेकर के जाना चाहता है। इसलिए वो कह रहा है कि अगर सिसोदिया कोई बात वहां से लीक भी हो जाए, ED के सामने वो कोई बयान दे दे और ED उस खबर को कि सिसोदिया ने ये कहा है कोर्ट में जाके कह दे या बयान दिलवा दे, तो ये तो फंस जाएगा फिर तो।
लेकिन इतनी बड़ी जांच एजेंसी ED पे इतने गंभीर आरोप लगाना, क्या ED इस पे चुप बैठेगी?
बिल्कुल नहीं बैठना चाहिए। ये Sanjay Singh के खिलाफ इमीडिएटली एक केस, केस दर्ज कराना चाहिए। आप एजेंसियों के खिलाफ इस तरह की चीजें नहीं कह सकते। वो लोग तो इस अनपढ़ गंवार की तरह वो बाहर आकर के press conference तो नहीं कर सकते, लेकिन आपने गंभीर आरोप लगाए हैं, कुछ ना कुछ लीगल कार्रवाई इनको इस खिलाफ होनी चाहिए। अब ये क्या करेगा? आज तो इसने बात कह दी, कोई सबूत है नहीं, कोई कुछ है नहीं। आप, आप चले जाओगे पार्लियामेंट के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर जब सेशन शुरू होगा फिर ये तमाशा वहां करेगा, वहां इसको छूट मिल जाएगी। अब ये करेगा, ये स्पेशल असेंबली बुलाएगा और फिर ED के खिलाफ ये जो है जहर उगलेगा, ये कहेगा कि मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है, और मीडिया वाले ये तमाम, ये तमाशा, ये नौटंकी, ये पैसे खा करके उसको लाइव दिखाएंगे, पब्लिक के अंदर लगेगा कि नहीं कहीं ED तो गड़बड़ नहीं कर रही। तो ये आप समझिए ये कितना शातिर राजनीति का खिलाड़ी है कि ये झूठ भी बोलता है तो इतना अकड़ के बोलता है कि सच बोलने वाला भी उसके सामने कॉन्फिडेंस लूज कर दे।
जी धन्यवाद जानकारी के लिए। तो Sanjay Singh ने press conference किया है। press conference कर ED पर कई तरह के गंभीर आरोप लगाए हैं। आज manish sisodia की जमानत याचिका पर भी सुनवाई होनी है, पर Sanjay Singh ने जो आरोप लगाए हैं वो आरोप कई गंभीर है। अब देखना होगा इस पे ED क्या कुछ एक्शन लेती है। इस बड़ी खबर पे मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, Capital TV.